Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे SSC MTS भर्ती 2019 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा आपने थंबनेल में देखा, कटऑफ में होगा बदलाव और कम नंबर वालों के लिए होगा बहुत ही अच्छा मौका। जी हाँ दोस्तों, क्यों ऐसा हमने लिखा है और क्या इसका रीज़न है, आज आपको इस वीडियो के अंदर हम बताने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को देर न करते हुए। सबसे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने स्मार्ट न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट न्यूज़ चैनल पर दोस्तों हम आपके लिए लेकर आते हैं कोई भी सरकारी नौकरी का फॉर्म जब भी कोई नया रिलीज होता है, चाहे वो सेंट्रल का हो चाहे स्टेट का हो, हम उसकी नोटिफिकेशन का पहला वीडियो आपको स्मार्ट न्यूज़ चैनल पर प्रोवाइड करते हैं। और जब भी कोई नया एडमिट कार्ड जारी होता है, नया रिजल्ट जारी होता है, नया कट ऑफ जारी होता है, तो हम उसका ऑफिशियल जो भी वीडियो आता है हम उसको आपके लिए लेकर आते हैं स्मार्ट न्यूज़ चैनल पर। साथ ही यहाँ पे हम आपको प्रोवाइड करते हैं स्टडी मटेरियल, वो भी बिल्कुल फ्री। आपको करना होता है स्मार्ट न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब, उसके बाद आप हमें मैसेज या मेल के थ्रू आप आसानी से अपना स्टडी मटेरियल ले सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ तो ये, आज है दोस्तों आपका चौबीस नवंबर। जी हाँ दोस्तों, चौबीस नवंबर है आज आपका दिन और आज का है एग्जाम आपका टायर टू का। तो टायर टू वालों में आज का क्या है एग्जाम दोस्तों, आपको पता है कि क्वालिफाइंग नेचर है, यानी कि टायर वन के बेस पे आधार पे ही आपका जो है मेरिट लिस्ट बनने वाली है। लेकिन टायर टू में दोस्तों जितने भी अच्छे मार्क्स वाले होते हैं, काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको टायर टू में यानी क्वालिफाइंग नेचर में नहीं क्वालिफाई कर पाते, तो इससे फ़ायदा किसको मिलता है, बेनिफिट जो कम मार्क्स वाले, जो एवरेज स्टूडेंट्स हैं, जिसे हम कहते हैं जिसके मार्क्स इतने ज़्यादा नहीं है बट एक्सपेक्टेड 60 प्लस में रहते हैं, 65 प्लस में रहते हैं, वो स्टूडेंट जो 90 80 साइड के आसपास रहते हैं। तो समटाइम्स ऐसा होता है दोस्तों, आप भी जानते हैं कि डिप्रेशन प्रेशर्स ऐसा होते हैं कि काफ़ी लोग जो है नर्वस में रहते हैं और काफ़ी ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जो जिनके मार्क्स बहुत अच्छे आते हैं, उनके दूसरे एग्जाम्स भी इस समय आ रहे हैं कंटिन्यूसली। सीजीएल अभी जारी हुआ, इसका रिजल्ट जारी हुआ, तो काफ़ी स्टूडेंट जो है डिवाइड हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं काफ़ी अलग, जैसे आईबीपीएस के एग्जाम्स हुए, एसबीआई बैंक एग्जाम हुए, तो यहाँ पे बच्चे जो है डिवाइड हो जाते हैं। तो जो अच्छे मार्क्स वाले स्टूडेंट्स हैं काफ़ी, तो वो बड़ी पोस्ट पे ज़्यादा रिफेर करते हैं। तो यहाँ पे mts में जो एवरेज स्टूडेंट्स हैं जिनके नंबर कम है, उनको यहाँ पे बहुत ही अच्छा मौका मिल जाता है, क्योंकि उनको एक प्लेटफॉर्म मिल चुका है, वो ऑलरेडी टायर वन क्लियर कर चुके हैं और उनको आज सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर को पास करना है। अपने आप जो मेरिट ऊपर से वाली बच्चों की है वो काफ़ी जो है डिवाइड होने के बाद जो है मेरिट कम हो जाती है, और मेरिट जब कम हो जाती है तो नीचे जिनका मार्क्स कम है, जैसे कि जो एवरेज स्टूडेंट्स है जो मिडल्स में आते हैं, जिनके नंबर ज़्यादा हाई नहीं है लेकिन वो इतने अच्छे नंबर हैं, जैसे कि साठ पैंसठ, मतलब टायर वन आपने क्लियर किया तो आप सभी लोग दोस्तों, सभी के नंबर बहुत ही अच्छे हैं, सभी लोग जो है डिजर्व करते हैं इस जॉब को। लेकिन दोस्तों आपको पता है कि मेरिट के बेस पे ही आपको जॉब मिलेगी और जॉब का सबसे पहला फंडा यही है कि आपको जो है सभी क्राइटेरिया पूरी करनी होती है। यानी कि अगर आपने टायर वन में भले ही आपके 80 मार्क्स हो, लेकिन अगर आप टायर टू क्वालिफाइंग नेचर में अगर नहीं पास हो पाते तो ये 80 नंबर आपका बेकार गया दोस्तों। तो इसलिए दोस्तों ये जो है आपका थ्योरी पार्ट है, थ्योरी पार्ट है, तो इसलिए यहाँ पे काफ़ी लोग जो है जो लंबे समय से तैयारी करते हैं और कुछ लोग जो है शॉर्ट टर्म में आते हैं जो सिर्फ एमसीक्यू करके आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन जो लंबे समय से तैयारी नहीं करते उनको यहाँ पे दिक्कत ये हो जाती है कि वो क्वालिफाइंग नेचर में जो है काफ़ी स्टूडेंट जो है दोस्तों पिछले साल की अगर तुलना में आपको मैं बताऊँ तो जो है हमने एनालिसिस किया तभी जाके हमने इस वीडियो को आपको बनाया कि जो कम नंबर वाले स्टूडेंट्स हैं उन सभी के लिए बहुत ही अच्छा मौका है कि वो अच्छे से तैयारी करके जाए और आज का जो एग्जाम है वो ये सोच कर दे कि उनका नंबर चाहे भले ही साठ हो या साठ से नीचे हो, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पर आप सभी लोग जो है प्रतिभागी हैं और सभी को एक अच्छा मौका है कि आपको जो है mts का ये पोस्ट मिल सकता है।
दस हज़ार छः सौ पोस्ट है दोस्तों, और आप सभी को जो है बहुत ही अच्छा चांस मिला है कि जो आज का एग्ज़ाम क्रैक कर लेगा, यानी कि जो क्वालिफाइंग नेचर आराम से पास कर लेगा, वहाँ पे आपको जो है मेरिट में अच्छा स्थान मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों, जो मैं आपको समझाना चाहता था कि जो कम नंबर वाले हैं उनको ही बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल चुकी है, क्योंकि उनका टायर वन क्लियर है और टायर टू में जब अगर आप सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर पास कर लेते हैं तो आपको आसानी से जो है ये जॉब मिल सकती है, क्योंकि हायर जितने भी मार्क्स वाले होते हैं आप सभी को पता होगा, आप इंडिविजुअल काफ़ी एग्जाम्स दे चुके हैं तो आप ये ज़्यादा मुझसे बेहतर जानते होंगे दोस्तों। ये हमारा अनुभव तो है, लेकिन आपसे बड़ा अनुभव किसी के पास नहीं है, क्योंकि आपने खुद इस एग्जाम को बैठे हैं और आपने क्रैक किए हैं, तो आपको पता होगा कि जो काफ़ी लंबे समय से तैयारी करते हैं, जैसे सीजीएल की, आईबीपीएस की, एसबीआई बैंक की, यानी बड़ी बड़ी पोस्ट के लिए, वो सभी लोग भी एमटीएस में बैठते हैं सिर्फ अपने आप को मतलब प्रूफ करने के लिए कि हमारी तैयारी किस लेवल तक है, और जो सेकंड टायर में आने के बाद वो अपना छोड़ देते हैं। इससे ये फ़ायदा होता है कि जो कम नंबर वाले जिनका मेरिट कम है उनको यहाँ पे चांस मिल जाता है। तो यही दोस्तों आपको बताना था, तो काफ़ी अच्छा है आप सभी के लिए बेस्ट ऑफ लक आज के एग्जाम के लिए। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, और मेरी शुभकामनाएं आप सभी के लिए कि आज का एग्जाम आप सभी लोग अच्छे से दे और क्रैक हो जाए, और आप सभी जितने भी मेहनती स्टूडेंट उन सभी को ये जॉब मिल सके। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ। कुछ भी डाउट्स हो, कुछ भी आपसे पूछना हो SSC MTS के बारे में, तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, आप हमसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं, डायरेक्टली पूछ सकते हैं।